नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। आज जून के महीने में कर्क राशि वालों के लिए जो राशिफल है, जो ग्रहों की गोचरीय परिस्थिति है और उसका आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, इसकी मैं वीडियो से चर्चा करूँगा। और इस महीने जो विशेष परिस्थिति रहने वाली है वो आपके लिए रुचक नामक महापुरुष योग, जो पंच महापुरुष होते हैं उसमें से एक बहुत बड़ा रुचक महापुरुष योग जो मंगल की वजह से बनता है वो आपके साथ बनने वाला है। दूसरा, मंगल और राहु का अंगारक योग से आप मुक्त हो गए हैं। तीसरा, शनि महाराज उनतीस तारीख को वक्री परिस्थिति में चले जाएँगे जून की, और वहीं पर देवगुरु बृहस्पति दो जून को उदय परिस्थिति में हो गए हैं। तो ये सारी ही चीज़ें जोड़ करके जब हम इसको गूंथेंगे और इसके बाद उसके परिणाम देखेंगे तो एक शब्द में इसमें कहूँ आपको, अगर आपको समझ आ जाए ये पूरा वीडियो, तो ये पूरा महीना काम के लिए है। आपको कोई ना कोई नया रोजगार, नया व्यवसाय, काम धंधा करना चाह रहे थे या काम में आपका मन नहीं लग रहा था, तो ये महीना काम के लिए है, वर्क के लिए है। पूरी आपकी वृत्ति, जो आपकी इंक्लिनेशन ऑफ माइंड होता है, जो धी होता है, वो पूरा का पूरा काम में फोकस होने वाला है। तो आप पूरे रूप से तैयार हो जाइए। इस महीने आपको काम के लिए जूझना पड़ेगा और काम करना पड़ेगा, जो आपके लिए बहुत अच्छा है। इसी की वजह से रुचक महापुरुष नामक योग, जो आपके दशम केंद्र स्थान में मंगल जहां दिग्बल को प्राप्त करते हैं, कर्क राशि वालों के लिए इस महीने कोई नया रोजगार लग जाए, कोई नई फैक्ट्री है, कोई काम व्यवसाय करते हैं या कोई भी मैन्युफैक्चरिंग का काम है आपका, उसमें प्रॉफिट गेन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो बहुत ज़्यादा बिजी आपका मंगल की वजह से ये महीना रहने वाला है। और इसीलिए जो जो आपकी लॉन्ग टर्म प्लानिंग है, जो इंटेलिजेंस का भाव भी होता है, पंचम भाव जहाँ के स्वामी मंगल है, तो ये बढ़ती हुई नजर आएगी। अब इसका परिणाम क्या होना है? इसका परिणाम ये होना है कि अगर हम कोई दूर की कोई बात सोचते हैं, मतलब प्लानिंग करना चाहते हैं, या कोई किसी चीज़ को लेकर के कोई पॉलिसीज़ बना रहे हैं या कुछ सोच रहे हैं, तो वो अगर हम इस समय उसको करें या क्रियान्वित करें तो वो सफल या सिद्ध हो जाए। ये परिस्थिति है। पंचम भाव मंत्र सिद्धि का होता है। मनस्त्रय, मन को जो शांत कर दे, जो मन का, जो मन के शाप ताप होते हैं उनसे राहत दिला दे, वो परिस्थिति होती है मंत्र की। तो इस महीने का जो मूल मंत्र आपके लिए है वो कार्य क्षेत्र है, कर्म है, ऑफिस है, आपका रोजगार है। तो इसलिए ये महीना आपको बहुत कुछ दे करके चला जाएगा। स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा समय है, पढ़ाई में फोकस बढ़ेगा, इंटेलिजेंस के दम पर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में क्लियर कर जाएं और हर तरह से संतान के प्रति जो चिंताएं आपकी चल रही है, जो दंपति शादीशुदा है, तो संतान की चिंता यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी। संतान से भी आप जो है वो लाभ प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। और जैसे मैंने कहा कि अंगारक दोष से मुक्ति हो गई है, तो अंगारक दोष से मुक्ति होने का मतलब है आपके भाग्य स्थान में बैठा हुआ अवरुद्धता, और इस अवरुद्धता की वजह से कर्क राशि वालों को वर्तमान में जो पिछली परिस्थितियां थी उसमें कहीं ना कहीं जमीन से लेकर के नुकसान झेलना पड़ा।
कोर्ट कचहरी मुकदमा तक हो गया आपका ज़मीन को लेकर के, कोई विवाद आपका बढ़ गया था, छोड़नी पड़ती है प्रॉपर्टी, नुकसान झेलना पड़ता है। परंतु अब भूमि, मकान, वाहन, गाड़ी के, के कारक जो है, भूमि के जो कारक है वो मंगल महाराज बहुत अच्छी परिस्थिति में है, दिग्बल में है, रोचक महापुरुष नामक योग बना रहे हैं। तो ज़मीन से संबंधित जो लोग भी काम करते हैं, रियल इस्टेट का काम है, धातु का काम है, मिनरल्स का काम है, फैक्ट्री चलाते हैं, कारखाने हैं, मैन्युफैक्चरिंग है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम है आपका, इसमें यहाँ पर आपको सफलताएँ नजर आ रही हैं। बहुत सिद्धियाँ यहाँ प्राप्त होने वाली आपको और धन लाभ की प्रबल संभावनाएँ बन रही हैं। अंगारक योग की मुक्ति होने के पश्चात एक दूसरा बड़ा कारण यहाँ पर जो आपको लाभ का बनने वाला है वो है आपकी क्रोध, आवेश, हिंसा जो है या भाग्य का साथ ना मिलना। पूर्व जन्मों का कोई श्राप, पूर्व जन्मों के कोई दुष्कृत्यों का जो प्रारब्ध स्वरूप दुष्परिणाम होता है वो मंगल और राहु का जब योग बनता है और भाग्य स्थान में, तो भाग्य के द्वार जो बंद थे, भाग्य के कपाट जो बंद थे वो अब खुल जाएंगे। तो भाग्य का खुलने का मतलब होता है हमारे कार्य सहज रूप से सिद्ध हो जाए। जिन काम को करने के लिए हमें बहुत जूझना पड़ता है, लाइन में खड़े होना पड़ता है, दिनों का इंतज़ार करना पड़ता है, तो अब वो इंतज़ार ख़त्म। मंगल की ये परिस्थिति अंगारक दोष से मुक्ति पर भाग्य के द्वारा आपको पैसों का, फाइनेंस का, कुटुंब परिवार का लाभ दिला करके जाएगा। इस गोचर में एक विशेष परिस्थिति आपके लिए कहना चाहता हूँ। केतु तीसरे भाव में जो होता है, वो जो फीमेल नेटिव होते हैं, स्त्री जातक के लिए तीसरे भाव में गया हुआ केतक केतु उनके विवाह में प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। तो आपको कहीं ना कहीं विवाह में प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही होंगी। जो स्त्री जातक है, केतु तीसरे स्थान में व्यक्ति को छटपटाता है, उसको जो है कहीं ना कहीं संतोष नहीं मिलता है और जूझना पड़ता है, अपनी कामों के लिए प्रयास करने पड़ते हैं, पुरुषार्थ करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा पराक्रम व्यक्ति को करना पड़ता है और व्यक्ति रोता रहता है। चीज़ें उसकी जो होती हैं, इष्ट इच्छाएं पूर्ण नहीं होती है। परंतु अगर यहाँ पर बृहस्पति आपके अच्छे हो जाए, और बृहस्पति की ये अच्छे होने की परिस्थिति जो है वो दो जून को बन रही है, उससे पहले अस्त परिस्थिति में चल रहे थे, तो केतु आप पे पूर्ण रूप से हावी था। विवाह में जो दुष्परिणाम स्त्री जातकों को देखने पड़ रहे थे, संबंधों में विच्छेद है या दिक्कतें परेशानी, वो दो जून के बाद जैसे ही देवगुरु बृहस्पति यहाँ अपनी उदय परिस्थिति में हो जाएंगे तो वो समाप्त हो जाएगी। तो गुरु का बल प्रदान होगा, तो संतान प्राप्ति के लिए जो प्रयासरत है, संतान अच्छी प्राप्त हो जाए। धन के कारक होते हैं, धन से संबंधित मामलों में दो जून के बाद बृहस्पति आपको बहुत उत्तम लाभ की परिस्थितियां देंगे। गेन आपको जो है वो कहीं ना कहीं से शत्रुओं के द्वारा आपको गेन हो जाए, या विकट परिस्थितियों में जो कोर्ट कचहरी मुकदमा आपका कहीं चल रहा है उसमें आपकी विजय प्राप्त हो जाए, ये परिस्थितियां बन रही है। सरकार से कोई इनकम टैक्स का पैसा या किसी इंश्योरेंस सेक्टर से पैसा प्राप्त करना हो तो गुरु की ये परिस्थिति आपके लिए बहुत उत्तम बनी है। और इस महीने जो आपके कॉन्टैक्ट्स हैं, जो आपके संबंध है, जो आपकी कम्युनिटी है, जो समाज में आप रहते हैं, वहाँ से भी आप मान सम्मान प्राप्त करें, वहाँ से भी धन प्राप्ति के कोई अवसर आपके लिए बन जाए, ऐसी परिस्थिति गुरु महाराज की वहाँ पर दिख रही है। और मंगल की विशेष परिस्थिति के बारे में मैं एक दोबारा चर्चा करूंगा। मंगल की ये परिस्थिति शनि को कमजोर करेगी।
और सूर्य को बल देगी। तो इस वजह से आपका मान सम्मान बढ़ेगा। कर्क राशि वाले जो राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े होंगे, कोई बड़ा ओहदा, बड़ी पोस्ट यहाँ पर मिल सकती है। इलेक्शन में विजय श्री उनको प्राप्त हो, जो है चुनाव में वो विजय होकर के आगे आएंगे और अच्छा मंत्री परिषद या मंत्री पद उनको यहाँ पर प्राप्त होगा। कर्क राशि वालों के लिए ऐसा दिखाई दे रहा है। शनि की ढैया आपको लगी हुई है, तो जैसे मैंने कहा कि उनतीस तारीख को शनि महाराज वक्री परिस्थिति में चले जाएंगे और मंगल की जो परिस्थिति है, जैसे मैंने कहा कि सूर्य को बल प्रदान करेगी और शनि को कमजोर करेगी। आप अपनी जन्म कुंडली देखिए, अगर आपकी जन्म कुंडली में कहीं ना कहीं मंगल और बृहस्पति का संबंध बन रहा है, ये दो ग्रह अगर आपस में किसी तरह से संबंध बना करके बैठे हुए हैं, तो ये जो चीज़ है ये आपके लिए प्रबल राजयोग है। और वही कुछ परिस्थिति मंगल की जो यहाँ पर रुचक योग बनने से है, सूर्य को बल प्रदान करेगी, शनि को कमजोर करेगी। और शनि की वक्री परिस्थिति होने की वजह से ढैयक में आपको जो है राहत बहुत महसूस होगी, जिसकी वजह से जो मानसिक परेशानियाँ, चिंताएं आपके लिए है, परिवार में कोई ना कोई दुखद समाचार आपको इससे पहले देखने को मिला, परिवार में सामंजस्य नहीं बन रहा है, घर परिवार में आप समय नहीं दे पा रहे हैं, मानसिक व्यथाएं, चिंताएं, टेंशन या किसी ना किसी रूप से जो स्ट्रेस लेवल आपके ऊपर बढ़ा हुआ था वो कहीं ना कहीं कम होता हुआ नजर आएगा। अच्छी परिस्थिति में यहाँ पे आपके चंद्रमा को यहाँ बल प्रदान होने वाला है, तो ये भी आपके लिए उत्तम खुशखबरी है जो बृहस्पति का यहाँ पर उदय परिस्थिति है और शनि की जो कमजोर परिस्थिति है। उसके पश्चात राहु की मैं बात करूँ, राहु जो भाग्य स्थान में बैठे हुए हैं आपके, तो ये आपसे चाहते हैं कि धार्मिक क्षेत्र में, किसी धार्मिक तीर्थ स्थल में आप यात्राएं करें और वहाँ पर ये जो हायर एजुकेशन से संबंधित जो विषय हैं, क्योंकि इससे पहले आपकी हायर एजुकेशन में कोई प्रयास कर रहे थे उसमें कोई रुकावटें आ रही थी, कोई विघ्न आ रहे थे, काम बन नहीं रहे थे, स्टूडेंट्स के लिए खास तौर पर बात कर रहा हूँ, जो विदेश जाना चाहते थे उनके लिए विदेशों से संबंधित दिक्कतें चल रही थी, डॉक्यूमेंट्स वीज़ा में प्रॉब्लम चल रही होंगी। परंतु अब जो ये परिस्थिति यहाँ बन रही है, राहु की ये परिस्थिति की वजह से हायर एजुकेशन के लिए आपको आगे जाना पड़ सकता है। कुछ नया इस समय से आप सीखना आरंभ करेंगे जो पूरे वर्ष आगे तक आपको जो आपकी क्रिएटिविटी, जो टैलेंट है वो आपको लाभ देगा, जो आप कुछ इस समय सीखेंगे। और वहीं पर विदेश जाने की परिस्थितियां भी बहुत उत्तम बनती हैं। जो लोग विदेशों में हैं, भाग्य उन्नति प्राप्त करता है, तरक्की प्राप्त करता है, ये परिस्थिति यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। सूर्य, बुध और शुक्र का योग जो है वो मिथुन राशि में वर्तमान में होना है और मिथुन राशि के हिसाब से मैं देखूं तो ये बारहवें भाव में है। सूर्य बारहवें भाव में जब जाता है, खास तौर पर बुध की बात करूंगा तो बुध बारहवें भाव में नीच के परिणाम देता है, तो थोड़ा सा बुद्धि में भ्रम होता है, मति भ्रम कहा जाता है। मति भ्रम का मतलब होता है कि व्यक्ति सोचता कुछ है, करता कुछ है, मन में कंफ्यूजन बनी रहती है, टेंशन बनी रहती है, एंग्जाइटी बनी रहती है। परंतु ये परिस्थिति भी बुध महाराज की काट जो है वो बृहस्पति के पास है। तो बृहस्पति के उदय होने के पश्चात जो मन में इस प्रकार के विचार हैं, काम ना करना, काम के लिए कहीं जाना, उसका जो है अपना लॉस करवा लें, तो वहाँ पर ये से आपको मुक्ति प्राप्त होने वाली है। सूर्य बारह भाव में जो है व्यक्ति को आध्यात्मिक जगत की ओर जोड़ता है, पंक्चुअल बनाता है अपने काम के लिए, वर्कहोलिक हो जाता है व्यक्ति और पिता तुल्य व्यक्तियों का साथ मिलता है। विदेश में कोई सरकार है, गवर्नमेंट है, वहाँ से आपको लाभ हो जाए जो फॉरेन में बैठे हुए हैं। और शुक्र बारहवें भाव में तो मीन राशि का होकर के बहुत अच्छे परिणाम देता है। जल तत्व की राशि होती है मीन मीन राशि, जहाँ कालपुरुष कुंडली में शुक्र महाराज उच्च के होते हैं, परंतु वर्तमान में बारहवें भाव में मिथुन राशि में जाने पर ये आपके संबंध कहीं ना कहीं इस महीने बनाएगा। और संबंध बनाने का मतलब है कहीं पार्टनरशिप हो जाती है, प्रेम प्यार हो जाता है, या कोई ऐसा मित्र या ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आता है, चाहे उसे आप फ्रेंड कह लें, फिलोसफर कह लें, गाइड कह लें, जो आपको दिशा दे, दशा आपके जीवन की जो है उसको सुधारे। इस प्रकार का मित्र अवश्य इस समय आपके जीवन में आने वाला है। और सूर्य के साथ उसका संबंध है तो बहुत उच्च कुलीन व्यक्ति होगा, हायर पोस्ट वाला व्यक्ति होगा, समाज में जिसका मान सम्मान है, इस प्रकार के व्यक्ति से इस महीने आपकी मुलाकात होने वाली है। तो कुल मिलाकर के ये गोचर आपके लिए बहुत उत्तम बना हुआ है, परंतु शनि की जो अष्टम भाव में स्थिति होती है थोड़ा स्वास्थ्य में हानि दर्शाती है, जिसमें बैकबोन रीजन में व्यक्ति को थोड़ी प्रॉब्लम रहती है, फेस रीजन पे आपको जो आपका फेस है, मुख है, वहाँ पर कोई चोट लग जाए, और उस उसके साथ साथ बारहवें भाव में बैठा हुआ सूर्य नेत्र विकार देता है, सिर दर्द देता है, माइग्रेन की प्रॉब्लम कर देता है। तो इससे आपको विशेष सावधानी बरतना है, अन्यथा कर्क राशि वालों के लिए जून का महीना विशेष लाभ लेकर के आएगा।
घर में नहीं टिकती खुशियाँ, जॉब में नहीं मिल रही कोई ग्रोथ, तुम्हें दिए गए नंबर और ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करने की ज़रूरत है, जिससे तुम्हें सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मिल सके, क्योंकि तुम्हारे घर, फैक्ट्री में दिक्कत है वास्तु की। तुम्हें एस्ट्रोलॉजी सीखने में इंटरेस्ट तो जल्दी से आ जाओ बेसिक से एडवांस तक की एस्ट्रोलॉजी सीखने के लिए।
उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.